सन अठारह में देश की आज़ादी के पहले स्वतंत्रता संग्राम ने अंग्रेज़ों की दासता के खिलाफ विद्रोह की जो चिंगारी लगाई, उसने देश के हर कोने में लोगों को आज़ादी की अलख जगाने की प्रेरणा दी। ऐसी ही प्रेरणा से लबरेज मेघालय के जैंतिया पहाड़ियों में क्रांतिकारी Yu Kiang Nongbah ने अठारह में ब्रिटिश आक्रमण को चुनौती दी थी। बताया जाता है कि Yu Kiang Nongbah ने स्थानीय लोगों को शक्तिशाली ब्रिटिश साम्राज्य के खिलाफ खड़े होने के लिए प्रेरित करने के लिए सिंटू के सियार नदी के तट पर इकट्ठा किया था। अंग्रेज़ों के लिए नोंगबा एक विद्रोही नेता थे, जिन्हें कुचलने की ज़रूरत थी, लेकिन अंग्रेज़ उनके नाम के अलावा शायद ही कुछ जानते थे। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने मन की बात संबोधन में पूर्वोत्तर के इस क्रांतिकारी आदिवासी नायक Yu Kiang Nongbah का ज़िक्र किया। युवो कियांग नोंगबा नाम का एक युवक बहादुरी से शक्तिशाली ब्रिटिश साम्राज्य के खिलाफ खड़ा हुआ। अपने साहस और दूसरों के लिए खुद को बलिदान करने की इच्छा के लिए जाने जाने वाले वह अपने समुदाय के लिए ताकत का प्रतीक बन गए। सेन रायत जोवाई के अध्यक्ष एस्तोई और कियांग नोंगबा सियात खानम मेमोरियल सोसाइटी जोवाई के अध्यक्ष चिबोर नाजियार ने नोंगबा को पूर्वोत्तर के स्वतंत्रता सेनानी के रूप में स्वीकार करने के लिए उनका आभार व्यक्त किया। Yu Kiang Nongbah को 27 दिसंबर अठारह को गिरफ़्तार किया गया था और तीन दिन बाद उन्हें फांसी पर लटका दिया गया था। तोई ने यह भी साझा किया कि युवो कियांग नोंगबा के अवशेष मूली कसु में संरक्षित किए गए थे, जो उनके सम्मान के लिए समर्पित स्थान है। कियांग नोंगबा स्मारक मेघालय के जयंतिया हिल्स ज़िले में मिंटडू नदी के तट पर स्थित है। विशिष्ट जैतिया डिज़ाइन की या खूबसूरत मीनार जैसी संरचना जैतिया जनजात द्वारा बनाई गई थी। कियांग नोंगबाई सियात खानम मेमोरियल सोसाइटी के सदस्य रिकोमा और लालू ने कियांग के सिद्धांतों और अंग्रेज़ों के खिलाफ उनके प्रतिरोध के कारणों के बारे में जानकारी प्रदान की। उनकी विरासत को याद करने के लिए सोसाइटी का नाम उनके नाम पर रखा गया था। इतिहासकारों के मुताबिक सन 1835 में अंग्रेज़ों ने जैतिया पहाड़ी पर कब्जा किया था। उस वक्त Yu Kiang Nongbah की आयु बहुत छोटी थी। अंग्रेज़ों द्वारा स्थानीय रीति रिवाजों में हस्तक्षेप के विरुद्ध स्थानीय लोगों में खासा रोष था। 1860 ईस्वी में जैतिया हिल्स में हाउस टैक्स लगाने से स्थानीय लोगों में अंग्रेज़ों के खिलाफ गुस्सा अपने उफान पर पहुँच गया। तब नोंगबा ने इस गुस्से को संगठित प्रतिरोध का आधार बनाकर अंग्रेज़ों पर छापेमार हमले शुरू किए। उनके नेतृत्व में जल्द ही स्थानीय लोगों ने ब्रिटिश पुलिस स्टेशन पर हमला किया और थाने को आग लगा दी और सारे हथियार लूट लिए। नोंगबा को पकड़ने के लिए अंग्रेज़ों ने बड़े पैमाने पर जैतिया पहाड़ियों में सैन्य अभियान चलाया। मुखबिरी के आधार पर 27 दिसंबर अठारह को अंग्रेज़ सेना को उन्हें पकड़ने में सफलता मिल गई। नोंगबा का अपने लोगों के बीच दैवीय प्रभाव था, इसलिए अंग्रेज़ आनंद फानन में उनसे छुटकारा चाहते थे। यही वजह थी कि महज तीन दिनों में अंग्रेज़ों ने उन्हें फांसी पर चढ़ा दिया। जीवन की अंतिम सांस तक Yu Qiang Nangbah अंग्रेज़ी दास्ता के खिलाफ संघर्ष करते रहे। सारंग पोफले की रिपोर्ट, DD News, शिलोंग।